यह भी काफी टाइम तकड़ेगा हलो दोस्तों कैसे हो आप लोग आप लोग सही होंगे और यह देखिए आज सुबा का मौसम है साम को पानी की गिरा हुआ है और यहां पर मैं अपने छत पर आया हुआ हूँ और आप लोगों को दिखाऊंगा यह मौसम बहुत ही जबरदस्त है आप देखे यह देखें कितना अचबरदस्त मौसम है यहां पर थोड़ा बादल है और फिर इसके बाद में बादल हट रहा है यहां पर सुबा का माहूल है चिडिया चहचाह रही है ना सूरज है ना सितारे हैं फिरूवी मौसम कितने सुहान है देखिए बहुत इचबर कबूतर के बारे में एन वीडियो भी बनाया देखे उड़ाते हैं इस मौसम में इसका देखते हैं। उड़ान कैसा करता है उसके बाद आए और ses कबूतर मेर क कबूतर मेरा वं नगया है प्रसना कबूतर्स पर छोल के हम देखते लिद्स कुछ के बंगर दे रहा है, यह बाई यह तीसरा कभूतर है, यह जो है इसका सफेद आख है, वो दोनोव पीली आग की थी, जरदही आख के, यह जो है, इसका छाटवा कली भी आ रहा है, यह बीबच्च यह, इसको भी आज उडा के च्छक करते है, अरे जो कववा उल रहते हैं, वहाँ पे म मंकीआ हैं इसको धुक छोड़क है कि देखिया भाई कभूत रिया औहला कि इसको के साथ साथ कैसा ओले कहा Champ consider जहाए है जो बहुत ज्यादा और मुद्धाते हैं वहां पर देखिया ऊपर काफी घ्लत त Sang 7-10 September यह को दिखाते हैं यहँ जब हो जाएगा निके दिखांगे यह काभूतर फिर वापस प्री वा दाइब हुआ तो आपको दिखाऊँगा भी ह्याक क्रे लिए उश्य कबोतर का घें सध्य अब जंगली नहीं ये तो पांच कभूतर दिख रहे हैं कहीं से ये या तो दूसरे का आ गया या तो फिर हमारा ही, हम तो च्यारी उळाएगे तो ये अभी काफी ऊपर है तो अब हम देखते हैं अभी काफी उपर रही है अभी नीचे आने की कोशिज कर रहे हैं अभी मैं और कभूत्रों को खोल कर इसे नीचे लाओंगा और आपको दिखाऊंगा पकड़ कौन सा कभूतर है यार कभूतर वापस नहीं आ रहे हैं अभी काफी समय से हम छट पर खड तो मैं एक कबूतर करके और उला रहा हूं ये देखिए कबूतर और लेकर आये हैं ये भी कबूतर बहुत ही जबरदस्त कबूतर है देखिए इसको भी उला दे रहे हैं ये भी उलने वाला कबूतर है ज्यादा उलेगा नहीं पर जहार रहा है कि इसको थोड़ा उला देते है सुबा का माहौल है कबूतर उलाने से कबूतर बीमार नहीं पढ़ते इसलिए थोड़ा उड़ा दे रहें देखें इस कबूतर को इसको भी उड़ा देते हैं यह चील आ गया यहां पर और सारे कबूतर उपर हैं देखें और यह कबूतर जो उड़ा है यह नीचे है काफी यह देखें इसे कबूतर नीचे आ रहे हैं देखिए तार पर बैठ रहे हैं कबूतर सारे नीचे आ रहे हैं वह जो एक इस्ट्रा कबूतर था वह नहीं भान कंप से पता नहीं है कि उप पांच कबूतर उड़ाए थे चार पहले उड़ाए थे पांच हो गए थे उसके बाद एक और उड़ाए थे वो भी आ रही है यहां पर देखे यह दो है देखिए एक यह दो और तीन यहां पर बैटे पांच है एक कबूतर आओ एक कबूतर जो है भी उपर यह यहां पर यह वह उपर यह भी ऊड़ी रहा है तो जो जो कं उडने वाले थे हो नीचे आंगे जो उने कहा था कि यह कभूतर ज्यादा ऊड़ने वाले ऊपर है देखें और यह सब कबूतर वह भी बड़ी हा उड़ा है सामको भटक रहा था लेकिन एक कबूतर जो है बहुत उपर है मेरा यह वहाँ देखिए जो मैंने कहा था कि बहुत उड़ने वाला कबूतर है तो वह भी गूड़ी रहा है भी काफी टाइम लेगा तो हम इसको तक पकर के आपको दिखा रहे है वह तो आएगा उसको मैंने दिखा चुका हूँ बताया भी था यह ज्यादा उड़ने वाला तो आप देख लें वही कबूतर है वह काला वाला वह अभी काफी टाइम तक उड़ेगा और यह जो अभी उड़ाया है हमने कबूतर अभी सबसे लाश्ट में यह उड़ साम को बंद नहीं हो था तो सात में कहीं चला गया था साम को इस समय आया तो भाईयो यह रही है आज की हमारी चोटी से ब्लाग और सुबा का माहूल तो हमने सारे कबूतरों को उड़ा के दिखाया पकड़ के दिखाया जो इस्ट्रा कबूतर था उसको भी हमने आपको रहा दे रहे हैं उसके बाद वो कभूतर अब साम तक ही लोटेगा वो ज्यादा उड़ता है कभूतर उसको उड़ाते भी नहीं है इसलिए उसको उड़ाने में ज्यादा मतलब कहीं धर उधर ना चला जाए उसको उड़ाते भी नहीं है उसके बच्चे को उड़ाते हैं उसक यह देखें उपर आस्मान में देखें बहुत ही जबर्द से उड़ रहा है लगबक साम को ही वापस आने वाला है तब तक के लिए अगर वीडियो हम कैच कर पाएं अगर यहां पर रहें घर पर तो दिखा देंगे आप लोगों को नहीं ले पाएं तक नीचे आ जाएगा तो